दोस्तों, आज की वीडियो में चार स्विच और चार सॉकेट का कनेक्शन कैसे करते हैं ये मैं आप लोग को बताऊंगा। देखिए, इसमें चार स्विच और चार सॉकेट का कनेक्शन मैं बता रहा हूं, लेकिन ये वीडियो आप लोग पूरा देख लेंगे तो जो भी बोर्ड हो, दो स्विच लगा हो, दो सॉकेट लगा हो या एक स्विच लगा हो, एक सॉकेट लगा हो, कोई भी स्विच बोर्ड हो, आप लोग बहुत ही आसानी से उसका कनेक्शन कर पाएंगे। तो बहुत ही आसान तरीका आप लोग को बताऊंगा। अब यहाँ पे देखिए, चार स्विच और चार सॉकेट लगा हुआ है, तो इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है। तो यहाँ पे कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले सॉकेट को समझना। अब देखिए, सॉकेट के आगे तरफ ये फाइव पिन होता है, लेकिन सॉकेट के पीछे तरफ ये तीन ही पॉइंट मिलता है। यहाँ पे देख रहे हैं आप लोग, तो ये तीन पॉइंट मिलेगा। अब इसमें कनेक्शन कैसे किया जाता है ये आप लोग को समझना है। वीडियो पूरा देखिएगा जब भी समझ में आएगा। अब देखिए, सॉकेट पे कुछ सिंबल बना हुआ रहता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए एक सिंबल बना हुआ है, तो इसका मतलब अर्थिंग होता है। तो ये मोटे वाले पिन में यहाँ पे अर्थ का कनेक्शन किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए एन बना हुआ है, इसका मतलब न्यूट्रल होता है, तो इस पॉइंट में न्यूट्रल का कनेक्शन किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ये एल लिखा हुआ है, एल का मतलब लाइन होता है, लाइन का मतलब ये फेस, तो इस पॉइंट में फेस का कनेक्शन किया जाता है। तो इस तरीके से इसका कनेक्शन होता है। अब यहाँ पे डायरेक्ट सॉकेट में कनेक्शन करना हो तो इस पॉइंट में अर्थिंग का वायर जोड़ देंगे, इस पॉइंट पे न्यूट्रल जोड़ देंगे, इस पॉइंट पे फेस जोड़ देंगे, तो ये सॉकेट काम करने लगेगा। अब होगा क्या कि कोई भी प्लग हम इसमें लगाएंगे तो काम होने के बाद उसको निकालना पड़ेगा। तो जो भी प्लग इसमें यूज करेंगे उसको बार बार ना निकालना लगाना पड़े, इससे बचने के लिए क्या करते हैं कि ये स्विच का यूज करते हैं, जो यहाँ पे देख रहे हैं। तो इससे ऑन ऑफ इस सॉकेट को किया जाता है। तो स्विच से जब ऑन ऑफ करेंगे तो इसमें जो प्लग लगाएंगे वो अपना लगा रहेगा और स्विच से इसको ऑन ऑफ हम करते रहेंगे, ठीक है। तो यही कारण होता है इसमें सॉकेट में स्विच लगाने का। अब देखिए स्विच के साथ सॉकेट का कनेक्शन कैसे होता है, अब वो अब इस बोर्ड का कनेक्शन करेंगे। बोर्ड के पिछले भाग में इसका कनेक्शन होता है, तो चलिए इसके पिछले भाग में चलते हैं और इसका कनेक्शन करते हैं। अब देखिए इस बोर्ड के पिछले भाग में हम लोग आ गए जहाँ पे कनेक्शन करना है। अब देखिए यहाँ पे कनेक्शन कैसे किया जाता है वो समझेंगे। अब जैसे कि आप लोग को बता दिया कि यहाँ पे अर्थ का कनेक्शन होता है, उसके बाद इस वाले पॉइंट में न्यूट्रल का कनेक्शन होगा और उसके बाद इस वाले पॉइंट में फेस का कनेक्शन होगा। तो ये चारों सॉकेट का कनेक्शन बिल्कुल सेम होगा। तो चलिए इसका कनेक्शन करते हैं। अब देखिए कैसे कनेक्शन होगा इसका, वो आपको ध्यान से समझना है। यहाँ पे बहुत लोग को कनेक्शन करना पता होगा, लेकिन प्रॉपर ढंग से पता होगा या नहीं वो इस वीडियो को देखने के बाद ही पता चलेगा। अब देखिए गलत तरीके से कनेक्शन करते हैं तो करंट भी लग जाता है। तो आप लोग आज इस बात को समझ जाइए कि बोर्ड का कनेक्शन कैसे होता है प्रॉपर ढंग से, तो वही मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब सबसे पहले ये चारों स्विच का कनेक्शन करेंगे।
तो इसका कनेक्शन कैसे होगा वो समझिए। एक वायर का टुकड़ा लेंगे और स्विच के ये नीचे वाले दोनों पॉइंट को आपस में कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद नीचे वाले स्विच के नीचे वाले दोनों पॉइंट को आपस में कनेक्ट कर देंगे। ये सभी पॉइंट में पेंच होता है जो कि खोल के वायर को कसा जाता है। अब उसके बाद यहाँ न्यूट्रल का कनेक्शन करेंगे सॉकेट में। तो सॉकेट में जैसा कि मैं बताया कि चारों सॉकेट का ये पॉइंट न्यूट्रल का है, तो एक वायर का टुकड़ा लेंगे और ये चारों सॉकेट को एक में कनेक्ट कर देंगे। इसमें भी पेंच होता है, खोलेंगे और वायर का टुकड़ा यहाँ से लेके ऐसे कनेक्ट कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे ब्लैक कलर नहीं दिख रहा है, तो यहाँ पे हम आप लोग को दिखाने के लिए येलो कलर ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे, और उसके बाद यहीं से फिर से वायर इसमें कनेक्ट करेंगे और यहाँ से फिर वायर इसमें कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे सॉकेट के न्यूट्रल वाले पॉइंट का कनेक्शन कर लिया। अब यहाँ पे एक वायर की मदद से आपको चारों को एक में कनेक्ट कर देना है। अब इसके बाद अर्थिंग का कनेक्शन करेंगे। तो जैसा कि मैं आप लोग को बताया कि ये जो पॉइंट है वो अर्थ का है, तो चारों ये अर्थिंग का ही पॉइंट है चारों सॉकेट का। तो सॉकेट के चारों अर्थिंग वाले पॉइंट को एक वायर की मदद से आपस में कनेक्ट कर देंगे एक में। तो यहाँ पे भी पेंच होता है, पेंच खोल के यहाँ कनेक्शन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे इस पॉइंट पे कर देंगे, उसके बाद इस पॉइंट पे कर देंगे, उसके बाद यहाँ पे इस पॉइंट पे कर देंगे। अब देखिए सॉकेट के अर्थिंग वाले पॉइंट का कनेक्शन हो गया। इसके बाद फेस का कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट है ये फेस का है, चारों सॉकेट का ये पॉइंट फेस का है जो कि अभी कनेक्शन करना बाकी है। अब यहीं पे आपको समझना है कि इसका कनेक्शन कैसे होता है जब स्विच के साथ होता है। तो यहीं पे लोग गलती करते हैं, तो ध्यान से समझिएगा। अब देखिए इसका कनेक्शन कैसे होगा। तो एक वायर का टुकड़ा लेंगे और इस पॉइंट से लेके और यहाँ से इस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। अब इस तरीके से एक सॉकेट और एक स्विच का कनेक्शन हो गया। अब ये स्विच ऑन करेंगे तो इस सॉकेट को करंट मिलेगा, और नहीं तो इस सॉकेट को ऑफ करेंगे तो ये सॉकेट ऑफ हो जाएगा, इसमें करंट बंद हो जाएगा आना। अब दूसरे सॉकेट का स्विच के साथ कनेक्शन करेंगे तो ये स्विच के बचे हुए पॉइंट में ये सॉकेट के बचे हुए पॉइंट को एक वायर की मदद से कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद वैसे ही अब यहाँ पे ये स्विच का पॉइंट बचा हुआ है तो इसको इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट में एक वायर की मदद से कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे सॉकेट का ये फेस वाला पॉइंट बचा हुआ है तो इसको इस स्विच के साथ बचे हुए पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे। तो अब ये कनेक्शन कंप्लीट हो गया। देखिए इस तरीके से प्रॉपर ढंग से कनेक्शन किया जाता है। एक बात आप लोग समझ लीजिए कि न्यूट्रल में हमेशा ब्लैक वायर का यूज किया जाता है। यहाँ पे मैं येलो वायर का यूज कर रहा हूँ इसलिए कि ये ब्लैक कलर पे आपको येलो वायर अच्छे से दिखाई दे और आप लोग अच्छे से समझ पाएँ। बस आप लोग जब भी यूज करेंगे तो न्यूट्रल में ये ब्लैक वायर का यूज करेंगे, ठीक है। अब चलिए आगे समझते हैं। अब यहाँ पे बोर्ड में अर्थिंग का, फेस का और न्यूट्रल का कनेक्शन कैसे करेंगे, कहाँ पे करेंगे वो समझिए। यहाँ पे सबसे पहले अर्थिंग का कनेक्शन करेंगे। तो ये अर्थिंग का वायर है, तो इसको ला के यहाँ पे अर्थ में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब चारों सॉकेट के अर्थिंग पॉइंट में अर्थिंग मिल गया। उसके बाद अब न्यूट्रल का कनेक्शन करना है। तो ये न्यूट्रल का वायर है, तो यहाँ पे न्यूट्रल का वायर लेके इस पॉइंट में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये न्यूट्रल चारों सॉकेट के न्यूट्रल पॉइंट में मिल गया। उसके बाद अब करना है फेस का कनेक्शन। फेस का कनेक्शन इस पॉइंट में या इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे, यानी कि ये स्विच के चारों पॉइंट पे कहीं भी आपको जहां सुविधा हो वहां कर सकते हैं। अब इस फेस को हम आप लोग को इजीली समझाने के लिए यहाँ पे ला के, ठीक है, और इस पॉइंट में हम कनेक्ट कर देते हैं। अब ये फेस का कनेक्शन हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बोर्ड में जो कनेक्शन होगा वो ऊपर से या नीचे से कहीं से भी होता है, इधर से जगह है उधर से समझाने के लिए हम कनेक्ट किए हैं ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ। अब यहाँ पे बोर्ड का कनेक्शन कंप्लीट हो गया। मैंने पूरी पूरी कोशिश की है कि आप लोग को अच्छे से समझा पाऊँ, फिर भी कोई सवाल या सुझाव आपके मन में आता है तो आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा।